नए साल की शुरुआत होने से पहले शीतलहर की चपेट में भारत की राजधानी दिल्ली आ चुकी थी। तब से अब तक लगातार कड़ाके की ठंड लोग झेल रहे हैं। आज मंगलवार को भी शीतलहर और कोहरे की मोटी परत देखी गई। इसकी वजह से एयरपोर्ट पर यात्रियों ने बताया कि कई उड़ानें देरी से चली और कुछ डाइवर्ट भी कर दी गई। अगर आप भी इन दिनों भारत से विदेशों का सफर या फिर विदेशों से भारत जाने वाले हैं तो एक नजर इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा, क्योंकि हम इसमें आपको बताएंगे कि राजधानी दिल्ली से कौन-कौन सी जगहों के लिए फ्लाइट अभी फिलहाल डिले हुई है। अस्सलाम वालेकुम, मैं दिलीप अख्तर और आप देख रहे हैं UAE Khabar. भारत मौसम विभाग के अनुसार दिल्ली में कल 9 जनवरी को न्यूनतम तापमान 3 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। घने कोहरे के चलते भारतीय मौसम विभाग ने Orange Alert जारी कर रखा है। इसे देखते हुए दिल्ली हवाई अड्डे पर भी कल सोमवार को अपने सभी यात्रियों को अलर्ट कर दिया गया था। वहीं दिल्ली एयरपोर्ट पर यात्रियों का कहना है कि घने कोहरे की वजह से विजिबिलिटी बहुत कम हो गई है, इस कारण कई सारी Flights देरी से उड़ान भर रही है। मौसम विभाग ने अपनी एडवाइजरी में कहा है कि कई जगहों पर घने से बहुत घना कोहरा, कुछ जगहों पर कोल्ड डे से लेकर गंभीर कोल्ड डे की स्थिति है। इसके अलावा कहा गया है कि अलग-अलग जगहों पर कोल्ड डे जैसे आसार हैं। जानकारी के लिए बता दें कि मौसम विभाग यानी कि आईएमडी मौसम की चेतावनी के लिए चार तरह यानी कि चार कलर कोड का इस्तेमाल करता है, जिसमें सबसे पहला है ग्रीन अलर्ट, दूसरा है येलो अलर्ट, इसका मतलब है कि देखें और अपडेट लेते रहें। तीसरा है Orange Alert, यानी कि किसी भी खतरे के लिए पूरी तरह तैयार रहें। और चौथा है और सबसे खतरनाक रेड अलर्ट, यानी कि खतरा आ चुका है। देश में फ्लाइट का सफर करने वाले लोगों की संख्या में दिन प्रतिदिन बढ़ोतरी हो रही है, जिससे भारत का विमानन उद्योग भी बहुत तेजी से बढ़ रहा है। साथ ही यात्रियों की शिकायतों की संख्या में भी लगातार वृद्धि हो रही है, जिनमें यात्रियों की मुख्य समस्या Flights की लेट लतीफी है और इसके लिए विभिन्न एयरलाइंस यात्रियों को लगभग 22 करोड़ का जुर्माना दे चुकी। मगर अब तो ठंड ही इतनी पड़ रही है कि सरकार के हाथों में कुछ भी नहीं है, इसलिए फ्लाइट लगातार देरी से चल रहे हैं। आइए अब जानते हैं कि कितने Flights दिल्ली से डिले होकर चल रही है, मगर उससे पहले आप हमारे पेज को फॉलो कर लीजिए ताकि आप तक जरूरी जानकारियां पहुंचती रहे, या फिर आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले हर वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहे। तो बता दें कि राजधानी दिल्ली में कोहरे और ठंड के कारण कुछ उड़ानें दिल्ली से काठमांडू, दिल्ली से जयपुर, दिल्ली से शिमला, दिल्ली से देहरादून, दिल्ली से चंडीगढ़, कुल्लू डिले है। दिल्ली के पालम और सफदरगंज दोनों जगहों पर विजिबिलिटी सुबह के समय 25 मीटर से नीचे रही है। इससे पहले 27 दिसंबर को शहर में यानी कि दिल्ली शहर में 18 घंटे का कोहरा देखा गया था। हालांकि विजिबिलिटी में सुधार हुआ है, लेकिन कुछ घंटों की राहत के बाद फिर से विजिबिलिटी खराब हो गई। इसी वजह से 200 से अधिक फ्लाइट लेट हुई और दिल्ली जाने वाली 5 फ्लाइट जयपुर डाइवर्ट कर दी गई है। घने कोहरे के कारण यहां तक कि 70 से अधिक ट्रेनें भी देरी से चल रही हैं। खबर काम की लगी हो तो एक लाइक जरूर करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें, ताकि जो इस कांपती ठंड में हवाई सफर करने की योजना बना रहे हैं वे सावधान हो जाएं।
चलिए हम लाते रहेंगे ऐसी ही तमाम जानकारियां, तब तक देखते रहिए UAE Khabar.